पिछले एपिसोड में आपने देखा कि स्वाति और उसके दोस्त आनंद को वापस से तंग करने लग जाते हैं, पर तभी एक नन्ही चिड़िया उसकी दोस्त बन जाती है। अब देखिए इस एपिसोड में कैसे स्वाति और आनंद के बीच नजदीकियां आ जाती हैं।
बोलो ना रश्मि, क्या कहना चाह रही थी तुम?
तुम्हें किटकिट याद है ना आनंद?
किटकिट? किटकिट तो जान थी मेरी, उसी की वजह से तो स्वाति मेरी जिंदगी में आई थी, पर स्वाति की वजह से वो।
बोलते हुए चुप हो जाता है। अरे आनंद, ये तुम किसे उठा लाए? इसने तो सारा घर गंदा कर दिया, अब तुम ही साफ करो इसे।
ठीक है नानी,
मन में सोचता है, किटकिट को रखने के लिए मुझे एक सीक्रेट जगह चाहिए होगी। आनंद आंगन में जाकर लकड़ियों का एक छोटा सा कमरा बना लेता है।
अब इसमें सिर्फ मैं और किटकिट ही रहेंगे। कल स्कूल के बाद स्वाति को भी लेकर आऊंगा।
आनंद मन में खुश हो जाता है। अगले दिन आनंद स्वाति के पास जाता है। स्वाति, आज स्कूल के बाद तुम मेरे साथ घर चलना, हम दोनों खूब खेलेंगे। ओके रश्मि।
हेलो स्वाति, मुझे तुम्हें कुछ अवेसम सा दिखाना है, एक सीक्रेट प्लेस।
अच्छा, एक सीक्रेट प्लेस? वाओ, स्कूल के बाद मैं पक्का तुम्हारे साथ चलूंगी। रश्मि पीछे खड़ी होकर उन दोनों की बातें सुन रही थी और उसे बहुत बुरा लगता है। अच्छा रश्मि, मेरे ना पेट में हल्का दर्द हो रहा है, तो मैं कल चलती हूँ तुम्हारे साथ खेलने, आज घर ही जाऊंगी। रश्मि बिना कुछ बोले मन में सोचती है, तो स्वाति अब तुम झूठ भी बोलने लगी हो। स्वाति आनंद के साथ उसके घर चली जाती है। किटकिट, ओ मेरी नन्ही सी किटकिट, कहाँ हो चिड़िया रानी? किटकिट आकर स्वाति के सर पर बैठ जाती है और तुरंत बीट कर देती है, जिसे देख आनंद खूब हंसता है।
स्वाति देखो, किटकिट तुम्हें कितना प्यार करती है, देखो तुम्हारी शक्ल देखो एक बार। <laughs>
स्वाति भी हंसने लगती है।
अरे हाँ, मैं यही तो तुम्हें दिखाने लाया था। हमारी शैतान किटकिट नानी को तंग कर रही थी, तो मैंने इसके और मेरे लिए एक सीक्रेट रूम बना लिया।
सीक्रेट रूम? अरे मुझे भी ले चलो उस सीक्रेट रूम में। स्वाति आनंद किटकिट को लेकर उस सीक्रेट रूम में जाते हैं। आनंद, ये रूम कितना फीका सा है, मैं इसे सजा देती हूँ। स्वाति कमरे को कलरफुल लाइट सजा देती है।
स्वाति, तुम्हें पता है मुझे किटकिट से बहुत प्यार है, पर तुम्हारे दोस्तों ने इसके बच्चे मार दिए। मैं उन्हें कभी माफ नहीं करूंगा। <laughs>
और रोने लगता है।
नहीं आनंद, रोते नहीं है, पर किसी न किसी वजह से तो आज तुम्हें ये किटकिट मिली है।
उसका हाथ थामते हुए कहती है। दोनों की आंखें मिलती हैं और आनंद मुस्कुराता है।
स्वाति, तुम और किटकिट हमेशा मेरे साथ रहना, मुझे छोड़कर मत जाना।
नहीं आनंद, तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो।
अगले दिन एक लड़का आनंद के पास आकर बोलता है।
आनंद, ए आनंद, जल्दी से बाहर जाओ, स्वाति ने तुम्हें तुरंत बुलाया है और वो बहुत गुस्सा भी है, जल्दी करो। गुस्सा है? पर किस बात पर? मैंने तो कुछ किया भी नहीं।
आनंद दौड़ता हुआ बाहर जाता है और देखता है स्वाति पेड़ के पीछे खड़ी थी।
क्या हुआ स्वाति, तुम नाराज हो मुझसे?
हाँ, नाराज हूँ मैं।
क्या हुआ स्वाति, बताओ ना, मुझे बहुत डर लग रहा है।
अरे बुद्धू, हम दोनों इतने अच्छे दोस्त बन गए हैं, पर अभी तक हम दोनों के पास कोई निशानी नहीं है। अगर बड़े होने के बाद तुम मुझे भूल गए तो?
ये कैसी बातें कर रही हो आज तुम? मैं भला तुमको क्यों भूलूंगा? तुम मुझे इतनी सी थी तभी से पसंद हो। अरे ये मैंने क्या बोल दिया?
बोलते हुए चुप हो जाता है।
अच्छा जी, क्या बोला तुमने? बुद्धू, मेरे 2 दूनी 4। मेरा मतलब है जब हम कहीं दूर रहने लगेंगे और मिलेंगे तो उन निशानियों से तुम मुझे पहचान लोगे।
पर मेरे पास तुम्हें देने को कुछ भी नहीं है।
तुम बस अपना हाथ आगे लेकर आओ।
आनंद अपना हाथ आगे लेकर आता है और स्वाति एक ब्रेसलेट निकालकर उसकी कलाई पर बांध देती है।
वाह स्वाति, ये बहुत अच्छा तोहफा है मेरे लिए।
तोहफा नहीं बुद्धू, ये हमारी गहरी दोस्ती को हमेशा बनाए रखेगा।
पर मेरे पास तो तुम्हें देने को कुछ भी नहीं है।
कोई बात नहीं, वैसे भी हम इतने अच्छे दोस्त हो गए हैं कि अब तुम्हें मुझे कुछ देने की जरूरत नहीं है।
अच्छा एक मिनट रुको,
आनंद अपने गले से एक नीले पत्थर का लॉकेट निकालता है।
ये लो स्वाति, ये तुम रख लो।
आनंद, ये तो बहुत सुंदर है, पर ये तो तुम्हारा है ना?
हाँ, इसीलिए तो दे रहा हूँ, क्योंकि मैं इसे कभी भी खुद से दूर नहीं करता, पर तुम मेरे लिए बहुत स्पेशल फ्रेंड हो, इसीलिए तुम्हें दे रहा हूँ। जब मैं छोटा था तो मुझे ये पत्थर नदी के पास मिला था और माँ बताती है कि मैं इसे हमेशा अपनी मुट्ठी में बंद करके रखता था ताकि कोई छीन ना ले।
स्वाति हंसने लगती है,
फिर जब माँ ने देखा कि मुझे पत्थर बहुत पसंद है तो इसका लॉकेट बनाकर मुझे गले में पहना दिया। पर अब इसे तुम अपने पास रख लो।
खुशी से उससे लिपट जाती है।
Thank you आनंद, तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो।
आनंद शर्मा जाता है। दूसरी ओर रश्मि ये सब कॉरिडोर में खड़ी होकर देख रही होती है। उसे जलन होने लगती है और बहुत दुख भी होता है। और धीरे धीरे आनंद और स्वाति रोज टाइम स्पेंड करने लगे और उनकी दुश्मनी की तरह उनकी दोस्ती के भी चर्चे पूरे स्कूल मोहल्ले में होने लगे। जब भी कोई स्वाति को ढूंढता तो आनंद का पता पूछता या आनंद को ढूंढता तो स्वाति के बारे में पूछता, क्योंकि अक्सर ही वो दोनों साथ रहते थे। उदास होते हुए,
मेरे बचपन की दोस्त को आज मेरे से बात करने तक का टाइम नहीं है। आनंद, तूने मुझसे मेरी दोस्त लेकर अच्छा नहीं किया।
एक दिन आनंद स्कूल नहीं आता है।
सुनो, तुमने आनंद को देखा कहीं? आनंद नजर नहीं आ रहा। रश्मि, रश्मि, तूने आनंद को देखा है क्या?
नहीं,
वो तो आज स्कूल ही नहीं आया।
क्यों?
वो तो पता नहीं। कहीं उसकी तबीयत तो खराब नहीं है? चल हम दोनों उसके घर चलकर देखते हैं।
स्वाति रश्मि को लेकर उसके घर चली जाती है, पर आनंद घर पर भी नहीं होता। वो उसका सीक्रेट रूम भी देखती है, पर दोनों को आनंद नहीं मिलता। तभी उसे वहां किटकिट के टूटे पंख नजर आते हैं।
किटकिट, ये तो किटकिट के पंख है। कहीं हमारी किटकिट को तो कुछ नहीं हो गया? नानी भी दिखाई नहीं दे रही। क्या हुआ हमारी नन्ही किटकिट को?
स्वाति बहुत देर तक आनंद के आने का वेट करने लगती है, पर लेट होने पर रश्मि उसे वापस चलने को कहती है। बेचैन स्वाति को पूरी रात नींद नहीं आई और वो बस करवटें बदलते हुए सुबह होने का इंतजार करती है।
वैसे रश्मि, तुम मुझे कुछ बताने वाली थी।
हाँ आनंद, उस दिन जब तुम स्कूल नहीं आए थे तब स्वाति और मैं हम दोनों तुम्हारे घर आए थे और तभी मैंने तुम्हारा वो सीक्रेट रूम देखा था। तभी रश्मि आनंद के हाथ में वो ब्रेसलेट देखती है। ओह, ये तो आज भी है तुम्हारे पास।
क्या मतलब? ये तो स्वाति ने मुझे अकेले में दिया था, तो तुम्हें कैसे पता कि ये वही ब्रेसलेट है? हाँ?
रश्मि सकपका जाती है। वो मैं वही थी, दूर खड़ी होकर सब देख रही थी किस तरह तुम और स्वाति एक दूसरे के इतने करीब आ रहे थे।
रश्मि, तुम इतना अजीब क्यों साउंड कर रही हो? कहीं तुम मुझसे कुछ छिपा तो नहीं रही हो?
हाँ आनंद, एक बहुत बड़ी बात है जो मैं तुम्हें ना चाहते हुए भी बताना चाहूंगी। पता नहीं कैसे कहूँ, कैसे एक छोटी सी बात इतनी बड़ी हो गई कि आज मैं और तुम ऐसे यहाँ बैठे हुए मिल रहे हैं।
आनंद बस रश्मि को घूरते हुए सब सुनता जा रहा था। अब अगले एपिसोड में देखिए कि आखिर ऐसा क्या हुआ था किटकिट, स्वाति और आनंद के साथ कि सबकी kahaniyan ही बदल गई। क्या इसके बारे में रश्मि कुछ गहरा राज जानती है या फिर वो बस बचपन का कोई किस्सा ही जानती थी? जानने के लिए देखिए इसका अगला एपिसोड जल्द ही।